Hello everyone, this is Sakshi Vishnoi and welcome to Magnet Brains. So students, आज हम किस टॉपिक के बारे में पढ़ने वाले हैं? अरे रे, अभी अभी मुझे याद आया कि एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट वर्क था जो कि मैं करना भूल गई, और वो ये था स्टूडेंट्स कि मुझे जो है अपने एक फ्रेंड को कुछ मनी ट्रांसफ़र करना था जो कि बहुत अर्जेंट था। लेकिन आप लोग मुझे जो हो एक मिनट के लिए एक्सक्यूज कर ही दोगे, and till that I will be doing the transferring of money and it's done. Yes, हो गया मेरा काम। मैं तो आप लोगों से बात ही कर रही हूँ, मैं तो आप लोगों से बता ही रही थी कि क्या करना है हमें, और इतने में तो ये काम हो चुका है, राइट right? तो ये कैसे हुआ, किस पर्टिकुलर मेथड से होता है ये, कैसे विद इन सम मिनट्स हम लोग जो हैं एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र कर देते हैं, ये चीज़ आप लोगों को जाननी है तो बिल्कुल आप सही जगह पर आए हैं। इस पर्टिकुलर लेक्चर में, इस पर्टिकुलर वीडियो में स्टूडेंट्स हम यही पढ़ने वाले हैं कि कैसे एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र हो जाता है कुछ टाइम पीरियड में ही। मतलब कि हमें जो है बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, हम बिना बैंक जाए हुए हम जहां पर हैं वहां से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी दूसरे पर्सन को। ये कैसे होता है, क्या क्या मेथड्स होते हैं, क्या क्या different different types of methods होते हैं जिनके थ्रू ये चीज़ पॉसिबल होती है, यही हम लोग इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। मतलब कि हम लोग पढ़ेंगे the different types of electronic fund transfers in India. ये क्या है स्टूडेंट्स, ये electronic fund transfer है। मैं किसी भी बैंक में नहीं गई, मैं आप लोगों के सामने खड़ी थी और मैंने जो है मनी ट्रांसफर कर दिया। तो ये कैसे ट्रांसफर होता है, क्या क्या डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स होते हैं, हम ये पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि क्या क्या मेथड्स होते हैं। स्टूडेंट्स बेसिकली चार हमारे पास में electronic fund transfer के टाइप्स होते हैं, that is N E F T, R T G S, I M P S and U P I. ये चारों ही मैं अभी आप लोगों को चारों के बारे में बताने वाली हूँ, ठीक है। उसके पहले ये देख लो कि जो neft और rtgs है ये लॉन्च किसने किया था, तो ये किया था आरबीआई ने, that is Reserve Bank of India ने, ठीक है, जो हमारी एक अपेक्स बैंक है उनने। और जो I M P S and U P I है ये लॉन्च हुए थे by N P C I, National Payment Corporation of India, ठीक है। दोनों मतलब कि ये दो जो हुए वो आरबीआई ने किया और ये दोनों किसने किए, एनपीसीआई के थ्रू ये लॉन्च हुए थे, ठीक है। अब स्टूडेंट्स हम चारों के बारे में पढ़ने वाले हैं बहुत ही शॉर्ट वे में, और डिफरेंस भी समझते जाएंगे कि ये चारों में एक दूसरे में क्या डिफरेंस है, ठीक है। जो आपके N E F T and R T G S है ये आपके पुराने मेथड्स हैं, ओके। ये हुए थे कुछ आपके टू थाउजेंड फाइव से स्टार्ट, ठीक। I am P S जो है स्टूडेंट्स वो टू थाउजेंड टेन में आया था एंड upi जो है वो लॉन्च हुआ था समथिंग अराउंड टू थाउजेंड सिक्सटीन।
ठीक है। तो ये कुछ जो है ये हमारे, मैंने आप लोगों को ईयर्स के साथ में बता दिया कि इस इस टाइम पर हुए थे, ठीक है। अब सबसे पहले जो है हम neft से स्टार्ट करते हैं कि neft क्या है। That is, इसका अगर फुल फॉर्म हम बोले तो ये है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफर, ठीक है। इसमें क्यों ये लॉन्च क्यों किया गया था भाई? देखो बड़ी प्रॉब्लम होती थी कि हम लोग बैंक जा रहे हैं, चेक्स का यूज कर रहे हैं, फिर वो चेक जो है वो थोड़े दिन में जो है फिर वो मनी ट्रांसफर हो रहा है, राइट। तो बहुत लंबी लंबी प्रोसेसेस थी और इसमें जो है टाइम भी लगता था और साथ ही साथ में लोगों के लिए भी वो एक थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली चीज थी एंड बैंक्स के लिए भी थी। अब जो है डिजिटल फॉर्मेट कर दिया, एक डिजिटल इंडिया की साइड भी बढ़ना था और साथ ही साथ में थोड़ी कन्वीनियंट वेज लाने थे, तो neft जो है वो लॉन्च किया गया, ठीक है। neft स्टूडेंट्स पहले जब लॉन्च हुआ था उस टाइम पर ये सिर्फ और सिर्फ बैंक के जो वर्किंग आवर्स थे तब वर्क करता था, ठीक है। और जो बैंक हॉलीडेज रहती थी तो उस टाइम पर आप neft का यूज नहीं कर सकते हो। बट फ्रॉम दिसंबर दो हज़ार उन्नीस जो ट्रांजैक्शंस हैं वो ट्वेंटी फोर सेवन किए जा सकते हैं, मतलब कि आ, किसी भी टाइम पर हो सकता है, अब टाइम लिमिट नहीं है, ठीक है। और ये नहीं है कि हॉलीडेज है या कुछ भी, ऐसा कुछ नहीं है। अब जो है ये ट्वेंटी फोर सेवन हो सकते हैं। इसमें क्या किया गया है, इसमें जो है वापस जो है न्यू इन्वेंशंस या इनोवेशंस के थ्रू, न्यू टेक्निक्स के थ्रू इसे जो है एनहांस किया गया, ठीक है। तो neft आपका हम बोल सकते हैं सबसे पहले स्टार्ट हुआ था, that was national electronic fund transfer. इसमें जो ट्रांजैक्शन है उसे आपको करने के लिए क्या करना पड़ता है, कौन से पर्टिकुलर चीजों की रिक्वायरमेंट है, तो दो चीज रिक्वायर्ड है, एक है अकाउंट नंबर और एक है I F S C code. I F S C code एक इलेवन डिजिट कैरेक्टर होता है, कैरेक्टर कोड होता है, ठीक है, जिसमें आपके अल्फाबेट्स भी होते हैं, न्यूमेरिकल्स भी होते हैं। ये जो I F S C code होता है वो ये बताता है कि कौन सी बैंक में आपका अकाउंट है, कौन सी ब्रांच में आपका अकाउंट है, ठीक है, कहां पर वो सिचुएटेड है, ठीक है, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड जिसे हम बोल सकते हैं, तो ये वो होता है, ठीक है। तो ये चीजों की रिक्वायरमेंट है अगर हमें neft के थ्रू जो है ट्रांजैक्शन करना हो तो। अब कोई भी ट्रांजैक्शन लिमिट नहीं है, कोई मिनिमम लिमिट नहीं होती है इसमें और कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं होती है। इसमें सीधा सीधा क्या है, एक वो जो आपके इंटरनेट बैंकिंग हम बोल सकते हैं कि आपको जो है अकाउंट नंबर चाहिए, I F S C code चाहिए, वो आप लोग लिखने वाले हो और फिर उससे जो है आप ट्रांसफर कर दोगे कि इस इस अकाउंट में आपको ट्रांसफर करना है मनी, ठीक है। यहाँ पर students there are half hourly batches to settle transactions. अब ये क्या होता है ये समझो। देखो जो आपका neft है ये दो हज़ार पाँच में लॉन्च हुआ, उस टाइम पर बहुत ज्यादा टेक्निक्स हुआ नहीं करती थी।
तो क्या किया गया था, अब इसमें कोई ट्रांजैक्शन लिमिट तो नहीं है भाई, टेन रुपीज भी कोई ट्रांसफर कर सकता है, कोई वन लाख रुपीज भी ट्रांसफर कर सकता है, राइट right? तो अगर ये टेन टेन रुपीज वाले ट्रांजैक्शन कोई कर रहा है, टेन ट्वेंटी हंड्रेड ऐसे कोई ट्रांजैक्शन कर रहा है, तो ये छोटे छोटे ट्रांजैक्शन को, एक ट्रांजैक्शन को करने में भी जो पूरा सेटल करने में एक बैंक को उतना ही टाइम लगता है था जितना पूरा दस ट्रांजैक्शन को एक साथ करने में लगता था। तो जो स्टार्टिंग जब हुई थी इसकी, तो यहाँ पर आवरली बैचेस चलते थे, ओके, एक एक घंटे में जो है सेटलमेंट होता था। मतलब कि मैंने जो है कोई भी ट्रांजैक्शन स्टार्ट किया है तो वो सेटल होने में, मतलब कि मैंने तो यहाँ से बोल दिया कि इस अकाउंट में जो है मनी इतना जाना है, लेकिन उसको सेटल होने में एक घंटा लग जाता था। उसका रीजन ये था कि जो बैंक्स थी वो एक घंटे का मार्जिन लेके चलती थी कि जैसे कि nine to ten, nine A M to ten A M, इस पूरे टाइम पीरियड में जितने भी ट्रांजेक्शन्स हुए होंगे, जितने भी N E F T transactions हुए होंगे, वो सारे सेटल होंगे ऑन टेन ए एम, ठीक है। टेन ए एम को इस एक घंटे का पूरा हो गया। फिर next ten A M to eleven A M जितने हुए वो इलेवन ए एम पर जो है पूरे ट्रांजैक्शन सेटल कर दिए जाएंगे। ये था टू थाउजेंड फाइव वाली सिचुएशन। अब उसके बाद में जो है चेंजेस किए गए और उसमें जो है अब आवरली नहीं हाफ आवरली बैचेस हो गए कि हर हाफ आवर में जितने भी ट्रांजैक्शंस होते थे वो सेटल हो जाते थे, ठीक है। और इसका रीजन ये था कि उतनी ही टेक्नोलॉजी, उतनी ही टेक्निक और उतना ही मैन पावर वो दस बीस रुपए को अलग अलग करने में लग रहा था जितना साथ में करने में लग रहा था। तो उनको जो है मतलब कि जो बैंक्स है उनके भी प्रॉफिट में रहे, वो उनका मैन पावर भी सही से वर्क करे और उनका जो है सब कुछ सेटलमेंट अच्छे से हो जाए, इसलिए ये आवरली बैचेस चलते थे, ठीक है। ये था आपका neft. neft में आपको क्या याद रखना है कि यहाँ पर जो है थोड़ा सा टाइम लेता है ट्रांजैक्शन कंप्लीट होने में, एकदम ऑन क्लिक ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं होता है, ठीक है। फिर स्टूडेंट्स इसी के जैसा एक आता है rtgs. rtgs जो कि क्या है, real time gross settlement. This is almost similar to N E F T, बस एक स्लाइट सा डिफरेंस है। वो ये है कि जैसे कि आप इसका नाम देख सकते हो, real time gross invest gross settlement, ठीक है। रियल टाइम जब आपने किया तब वो जो है कंप्लीट हुआ, this is what real time. मैंने अभी कोई ट्रांजैक्शन इनिशिएट किया तो वो अभी के अभी कंप्लीट हो जाएगा, वो हो गया रियल टाइम। अब जो आपका rtgs था वो किस मोटिव से लेकर आया गया था, देखो neft में ये देखा गया कि जो बड़े बड़े ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, जैसे कि वन लाख टू लाख जो ऐसे ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, उन्हें वेट करवाने की क्या जरूरत, राइट। उनका ट्रांजैक्शन तो हम एक बार में कर सकते हैं सेटल, जब हुआ तभी सेटल कर सकते हैं हम, है ना।
तो इसके लिए rtgs लेके आया गया कि जो बिग अमाउंट वाले जो ट्रांजैक्शंस हैं वो उसी टाइम पर हो जाएंगे, इसलिए इसमें जो मिनिमम लिमिट है वो कितनी रखी गई, टू लैक्स की रखी गई कि अगर मिनिमम आप टू लैक्स का ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो आप rtgs का यूज कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप मिनिमम टू लाख का कर रहे हो और rtgs यूज कर रहे हो तो सिंपल सी चीज है कि आपने ट्रांजैक्शन इनिशिएट किया और उसी टाइम पर जो है वो ट्रांजैक्शन कंप्लीट भी हो जाता है, ठीक है। यही डिफरेंस है आपके neft और rtgs में। neft जो है वो हाफ आवर या वन आवर लेता है ट्रांजैक्शन को सेटल करने में, एंड rtgs में जो है वो रियल टाइम बेसिस पर सेटलमेंट हो जाता है। बस यहाँ पर क्या है, मिनिमम लिमिट होगी आपकी, ठीक है। Money transfer happens on the real time basis, ये हम लोग समझ ही गए। उसके बाद में ट्रांजैक्शंस जो हैं वो इसमें भी ट्वेंटी फोर सेवन हो सकते हैं। ये हुआ है फ्रॉम दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी। पहले जो है rtgs में भी ट्वेंटी फोर सेवन नहीं चलता था, rtgs की भी टाइम लिमिट्स होती थी, ठीक है। वो सब कुछ बैंकिंग आवर्स में होता था हमारा neft और rtgs, लेकिन after two thousand nineteen and after two thousand twenty ये चेंजेस किए गए, क्योंकि लोगों को क्या, लोग क्या प्रेफर करते हैं कि ट्वेंटी फोर सेवन चीजें हो, ठीक है। तो इसलिए ट्वेंटी फोर सेवन वाली जो सिस्टम है वो लेकर आया गया था, ठीक है। The difference between N E F T and R T G S is minimum transaction limit, जो कि मैंने आप लोगों को बताई दी कि इसमें जो है टू लैक्स चाहिए और उसमें जो है ट्रांजैक्शन लिमिट की जरूरत नहीं होती है। ये है हमारे N E F T and R T G S. I hope so कि ये दोनों आप लोगों को क्लियर हो गए, जो कि किसने लॉन्च किए थे, आर बी आई ने लॉन्च किए थे। अब आते हैं स्टूडेंट्स हमारे कुछ और ज्यादा, इनसे भी ज्यादा इंस्टेंट पेमेंट वाले जो चीजें हैं वो, that is I M P S, ठीक है। I am P S क्या है, इमीडिएट पेमेंट सर्विस। नाम में ही क्या आ गया, इमीडिएट पेमेंट सर्विस, इमीडिएटली जो है आपका पेमेंट हो जाएगा। This is I M P S, okay. ये लॉन्च किया किसने, एन पी सी आई ने, समथिंग इन टू थाउजेंड टेन। अब ये I am P S में होता क्या है, an instant fund transfer service and it can be used any time, कभी भी यूज करो, ट्वेंटी फोर सेवन यूज करो इसे, ठीक है। आपका जो neft और rtgs है वो ट्वेंटी फोर सेवन तो अभी रिसेंटली बने टू थाउजेंड नाइनटीन और टू थाउजेंड ट्वेंटी में, ये तो जब से लॉन्च हुआ तब से ही ये एनी टाइम यूज कर सकते हो आप, मतलब कि ट्वेंटी फोर सेवन वाली सिचुएशन में आया था ये, ठीक है, उस कंडीशन में आया था कि टू थाउजेंड टेन में भी जब ये आया था तो ट्वेंटी फोर सेवन चलता था। तो इंस्टेंट फंड ट्रांसफर हो सकते हैं इसमें, okay, you can make transactions twenty four seven three sixty five. The money can be transferred using phones, A T Ms, mobile money identifier and internet banking. अब देखो फोन, ए टी एम तो आप लोगों को क्लियर होगा, मोबाइल मनी आइडेंटिफायर क्या होता है, ये एक सेवन डिजिट कोड होता है स्टूडेंट्स, जो कि बैंक्स आपको प्रोवाइड करती है। जब आप रिक्वेस्ट करते हो बैंक से तो वो आपको ये I M M I D provide करती है, जो कि यूज होती है आपके इस ट्रांजेक्शन को फुलफिल करने में, ठीक है।
यहाँ पर जो है स्टूडेंट्स I am P S जो है इसमें होता क्या है, आपका फोन लो आप और उस फोन के थ्रू आपका ए आपकी जो पेई है उसे ऐड करोगे और फिर उसके बाद में जब भी बैंक एक्सेप्ट कर लेगी उस पेई को तो फिर उसके बाद में क्या होगा, आप उस पेई के साथ में डायरेक्ट ट्रांजैक्शन कर सकते हो, इंस्टेंटली ट्रांजैक्शन कर सकते हो। I am P S सिर्फ उस टाइम पर जो है थोड़ा सा टाइम कंज्यूम कर सकता है जब वो पेई को ऐड कर रहा है। जो पेई को ऐड करने का सिस्टम है वो डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स ने डिफरेंट डिफरेंट टाइम ड्यूरेशन पर देकर रखा है। कुछ हाफ आवर में हो जाता है, कुछ वन डे में होते हैं, कुछ टू आवर्स में होते हैं, तो अलग अलग बैंक की अलग अलग टाइम ड्यूरेशन है वो, ठीक है। तो ये इस वे से जो है पेई को ऐड करो आप और फिर आपका ट्रांजेक्शन हो सकता है, ठीक है। The idea is simple, to allow users to make payments with the mobile number of the beneficiary, ठीक है। सिंपल सा आइडिया है कि मोबाइल नंबर से भी ये जो बेनिफिशियरी है उसके पास में ट्रांजैक्शन हो सकता है। बस इसमें रिक्वायरमेंट सबसे बड़ी ये होती है कि I am P S जो है उसके लिए सबसे पहले आपको पेई को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। ये ध्यान रखना, तभी आप I am P S और upi में डिफरेंस समझ पाओगे कि I am P S में क्या करना है, पेई को ऐड करना is compulsory. ये है आपका I M P S, that is immediate payment services. फिर हम आते हैं स्टूडेंट्स upi पे, that is unified payments interface. बहुत ही सुना होगा आप लोगों ने upi का, गूगल पे, फोन पे और जो हमारे भीम upi, ये सब क्या है, ये सब upi आईडीज है, ठीक है। ये सारे ट्रांजैक्शंस upi के थ्रू होते हैं। आज आप किसी भी शॉप पर जाओगे आपको एक स्कैनर हर शॉप पर देखने को मिलता ही है और बहुत सारे लोग आपको दिखते होंगे जो उस स्कैनर को यूज करके क्या करते हैं, पेमेंट करते हैं। अब देखो सिंपल सी चीज है स्टूडेंट्स, उस स्कैनर के थ्रू आपने पेमेंट कर दिया, ओके, आपको क्या कोई अकाउंट नंबर की जरूरत पड़ी? नहीं पड़ी। क्या आपको कोई टाइम ड्यूरेशन लगा उसमें? नहीं लगा, राइट। इंस्टेंट पेमेंट हुए ये, this is U P I. ये I am P S से भी ज्यादा इंस्टेंट हो गया, यहाँ पर कोई पेई की जरूरत नहीं है, कोई भी काइंड ऑफ अकाउंट नंबर की भी आपको जरूरत नहीं है, ठीक है, और फोन नंबर की भी जरूरत नहीं है। फोन नंबर यूज होता भी है बट बिना फोन नंबर के भी हो सकता है अगर आप upi आईडी के थ्रू जो है ट्रांजेक्शन कर रहे हो तो, ठीक है। तो U P I is what? Unified Payments Interface. It allows transaction to be done through any smartphone using V P A, that is virtual payment address. Virtual payment address क्या है? वही जो मैंने आपको एक I D बोली कि एक U P I I D होती है, जैसे हमारी Gmail I Ds होती है, मेल I Ds होती है, सेम वे में U P I I D होती है, जो कि एक क्या है, वर्चुअल पेमेंट एड्रेस है। सिर्फ और सिर्फ उस I D के यूज से भी जो है पेमेंट हो सकते हैं, ठीक है।
Only mobile number or name is sufficient to transfer money and the transaction can be done twenty-four seven. U P I enabled apps allow the transaction up to rupees one lakh. ठीक है, U P I में जो मैक्सिमम लिमिट है स्टूडेंट्स वो होती है वन लाख की, I M P S में जो मैक्सिमम लिमिट है वो होती है टू लैक्स की। ठीक है, अब जब हम बात करें I am P S और upi के डिफरेंस के बारे में तो उसमें मेन डिफरेंस यही है कि I am P S में जो है पेई को ऐड करने में टाइम लग सकता है हमें, upi में ऐसा कोई सिस्टम नहीं होता है। upi में सीधा सीधा फोन से काम हो जाएगा। ठीक है, I am P S में हो सकता है आपको कभी इंटरनेट बैंकिंग की जरूरत हो ऐसा कुछ, लेकिन upi में इंटरनेट बैंकिंग वगैरह की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, with the help of your phone आप जो हो आपके मनी ट्रांसफर कर सकते हो इफ आपके पास में जो डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स हैं हमारे पास में वो हो तो। जैसे कि ये जो सारे ऐप्स हैं, अगर ये ऐप्स हैं इनमें से कोई सा भी है सामने वाले के पास में, तो आप इजीली आपके जो ट्रांजेक्शन्स हैं वो कर सकते हो। ठीक है, तो ये हमारे चार मेथड्स होते हैं, चार electronic fund transfer के मेथड्स होते हैं इंडिया में, that is N E F T, R T G S, U P I and I M P S. I hope so कि ये चारों ही आप लोगों को अच्छे से क्लियर होंगे, इन सब के बीच का जो डिफरेंस था वो भी अच्छे से क्लियर होगा और ये जो वीडियो था वो आप लोगों के लिए इंफॉर्मेटिव होगा। Thank you.